नमस्कार मैं हूँ यासमीर अबर आ रही है कि कॉफी विद करन का सात्वा सीजन ठंडे बसते में जा सकता है एक लीडिंग वेबसाइट के मताबिक इस शो को लेकर हो रहे विवाद को ध्यान में रखते हुए मेकर्स ने इसके सात्वे सीजन को हाल फिलाल शूट नहीं करने का फैसला किया मालुमों कि कुछ हफ्ते पहले स्टार वर्ल्ड ने कॉफी विद करन के सात्वे सीजन का टीजर जारी किया था बतादे कि सुशान की मौत के बाद से ही लोक करन जोहर पर उनकी मौत का इल्जाम लगा रहे है ऐसे में मेकर्स को इस बात की चिंता है कि अगर इस वक्ट शो का नया सीजन आया तो उन्हें ओडियन्स और सोशल मीडिया के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है वहीं कहा तो ये भी जा रहा है कि कोरोना वाइरस के चलते कई सितारों ने शो के लिए शूटिंग करने से मना करते हैं बतादे कि सुशान के निधन के बाद आलिया भट और सोनम कपूर का कौफी विद करन से वीडियो वैरल हुआ था वीडियो में करन ने आलिया से kill, marry और hook up का सवाल पुछा था उन्हें तीन आप्षन दिये थे रनवीर, रनवीर और सुषान जिस पर आलिया भट ने कहा था कि वो रनवीर कपूर के साथ शादी करेंगी डनवीर सिंग के साथ हुकप और सुशान सिंग राजपूत को किल कर देगी इसके बाद एक और वीडियो सामने आया था जिसमें सोनम कपूर कहती है कि वो सुशान को नहीं जानती इस वीडियो को लेकर सुशान के फैंस ने तीनों सेलेप्स पर जम कर खरी खोटी सुनाई थी ऐसे में कहा जा रहा है कि करन जोहर के इस चैट शो का आना अब मुश्किल होगी है खबरों की माने तो इस शो के जरिये करन जोहर करोडों की कमाई करते है लेकिन आब लगता है करन को इस शो से हाथ दोना पड़ सकता है बता दे कि सोशल मीडिया पर कई लोग बॉलिवूड में होने वाले भेदभाव पर अपनी भडास निकाल रहे है जिसके चलते करन जोहर, सल्मान खान के अलावा कई स्टार्स लोगों के निशाने पर है यहां तक ही बॉलिवूड के ही कुछ स्टार्स ने भी नेपोटिजम को बढ़ावा देने वाले स्टार्स को करारा जवाब दिया था सुषान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीजे बाहर निकल के आई है कुछ मैंने इंटर्व्यू पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभिशेक कपूर जिन्हों ने उन्हें लॉंच किया उनके साथ हाल ही में एक फिल्म की है केदाना उनका कहना है कि वह समाजिक रूप से की गई अपमान और बैज़ती नहीं सेहन कर पाया तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैं किय कि कैसे कतरा कतरा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मार गया है तो ब्लाइण आइटम आप इस लिए क्यूंकि आप जब जूठना होता है आप लाय। तरह से जो कि मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा तेईस ऑगस्ट दो हजार सत्रा को बॉलीवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वह जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वह सबसे बड़ा नार अक्टूबर 2018 को डियने लिखता है कि सुषान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी ना जाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्नलिस्ट है यह जो चील कवए गिद है जो मुवी माफिय के पाले किया आपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैंक किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करत सरयाम और समाज कुछ नहीं कहता कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उनपर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद मेरी फिल्म रीलीज हो गाइब होगे तो मेरा क्याने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय के बुनियात पर खड़ा है और कभी आवाज न का निखा जाता तो यह अन्याय का फंदा किसी विन आप के ब alleviate लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां व्जेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चले गा किया गुजरती होगी को को